हेलो दोस्तों, कल शाम करीब साढ़े आठ बजे सदर्न रेलवे के Chennai Division में चेन्नई गुडूर लाइन पे Bagmati Express जो मैसूर से दरभंगा जाती है उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट में 12 जो कोच हैं वो बुरी तरह से पलट जाते हैं, करीब 19 लोग इसमें घायल हुए हैं, किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। तो हम इस घटना को डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे। तो आपको बता दूं, मैसूर से निकलती है ये ट्रेन और दरभंगा को जाती है। अभी दुर्गा पूजा का टाइम है, ट्रेन खचाखच भरा हुआ था। 1360 पैसेंजर रेलवे के ऑफिशियल के अकॉर्डिंग था। Train number 12578 Mysore Darbhanga express stationary goods train खड़ी थी और उसको पीछे से जाके टक्कर मार देती है। आपको कोरोमंडल वाला हादसा याद होगा जो 2 जून को बालासोर में हुआ था, उसमें भी सेम सिनारियो था। गाड़ी 130 के स्पीड में जा रही थी, मेन लाइन में सिग्नल थ्रू था, ग्रीन सिग्नल दिया होता और लूप लाइन में घुस जाती है और पीछे से टक्कर मारती है। ये आप कह सकते हो कोरोमंडल 2.0 ही था, मतलब सेम सिनारियो है यहाँ भी। गाड़ी ग्रीन सिग्नल दिया हुआ है, गाड़ी थ्रू जाना था, लेकिन लूप में घुस गई। लूप में घुसी, वहां से पहले से एक ट्रेन खड़ी थी गुड्स वाली और उसको पीछे से जोरदार टक्कर मारती है। आप इसका जो ब्रेक वैन देखोगे उसके चीथड़े उड़ गए हैं। अब मेरा ये कंसर्न है, अभी तक ये ऑफिशियली नहीं बताया गया है, मेरा ये कंसर्न है गुड्स गार्ड का क्या हुआ, वो जो ट्रेन मैनेजर थे, लेकिन गाड़ी बहुत देर से खड़ी थी, मतलब वहाँ पार्क थी तो ट्रेन मैनेजर उसमें होंगे ही नहीं। लेकिन जिस तरह से आप ब्रेक वैन का हालत देखोगे पूरी तरह से परखच्चे उड़ गए हैं उसके, और इसमें आग भी लग गई। इसमें आगे में एक जनरेटर वैन था जिससे आपको पता है बिजली सप्लाई दी जाती है, और उसके जस्ट बाजू में एक पार्सल वैन था, जो बहुत ज़्यादा जब लगेज हो जाता है तो पार्सल वैन एक लगा दिया जाता है, उसमें आग भी लग जाती है। उसके बाद पहला जो इसका कोच कॉम्बिनेशन था फर्स्ट एसी था और सारे एसी के ही कोच थे, उसके बाद सेकंड एसी फिर थर्ड एसी और टिल पेंट्री कार, मतलब 12 कोच जो डिरेल हुए हैं और डिरेल हुए हैं उसके साथ साथ पलट भी गए हैं। करीब 9 कोच जो है वो पलट गए हैं, मतलब कैपेसाइज्ड हो गए हैं, और उसमें से उसमें 20 से 22 पैसेंजर इंजर्ड हैं, उसमें से 3-4 क्रिटिकल इंजर्ड हैं। अब आप सोच सकते हो कि इसमें इतनी कम कैजुअलिटी कैसे हुई। तो इसमें आपको बता दूं ये एलएचबी कोच था, ये एलएचबी कोच था और इसका कपलिंग जो होता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। इन केस ऑफ ये जो आपने पीछे से कोलाइड भी किया तो कपल इतना मजबूत रहता है कि इसको एक दूसरे के ऊपर चढ़ने नहीं देता है। एसी के कोच था और एक दूसरे के ऊपर चढ़ी नहीं, सिर्फ कैपेसाइज्ड हुई, लोगों को चोटें आई। अब ये सिनारियो उल्टा कर दो, इसका जो कोच कंपोजिशन था, इसका जो कोच कंपोजिशन था आगे फर्स्ट एसी से ना होके ये अगर उल्टा होता, आगे जनरल के दो कोच होते तो ये कोरोमंडल से भी भयंकर हादसा हो सकता था। अब सवाल ये उठता है कि ये हुआ कैसे, ये हुआ कैसे। अभी इसमें सबोटाज का एंगल कुछ लोग ढूंढ रहे हैं कि इसमें जानबूझ के छेड़छाड़ तो नहीं की गई। तो आपको बता दूं ये टेक्निकल ग्लिच कह सकते हैं। रेलवे में ये संभव नहीं है। आप अगर ग्रीन सिग्नल दिए हुए हैं, थ्रू है लाइन, तो जो पॉइंट सेट था लूप की ओर, ये ऐसा हो ही नहीं सकता है, टेक्निकली ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन यही जैसे आपने कोरोमंडल में देखा था, वहाँ वायरिंग गलत जोड़ दिया गया था और वो वेरीफाई भी नहीं हो पाया था, मतलब चेक करते हैं हुआ रहा है कि नहीं हो रहा है, उससे पहले भी ट्रेन वहाँ से गुजरी होगी। तो ये अचानक से कैसे लूप में चली जाएगी? आपको पता है रेलवे हमारी अभी बहुत एडवांस हो गई है। एडवांस मतलब आपको इंटरलॉकिंग सब पता है कि अगर एक बार सेट पॉइंट सेट हो गया तो उसको आप हथौड़ा मार के भी चेंज नहीं कर सकते, वहीं से चेंज होगा, ऐसा सिस्टम बना हुआ है। तो ये अभी जांच जब होगी, रेलवे जांच करेगी, इसमें निकाल के लाएगी, फिर क्या हो गया, कोरोमंडल ही हो गया, फिर वायरिंग गलत जोड़ दिया और अचानक से ट्रेन कैसे पास हो गई, क्योंकि वो लगातार ट्रेन चलती है, मतलब उससे पहले भी ट्रेन गई होगी और वो लूप में घुस जाएगी। तो ये एक बेहद ही मतलब आप कह सकते हो खतरनाक, जब कोरोमंडल हुआ था तो रेलवे ने ये पूरा आदेश दिया था, आपको जितना ब्लॉकेज लेना है लीजिए, जो करना है करिए, लेकिन इस तरह के जहां जहां फॉल्ट हैं उसको फिक्स कीजिए। इसके फिक्स का क्या हुआ, पास्ट में भी कोरोमंडल से पहले भी इस तरह की घटनाएं हो रही थी, मतलब उसको लेकिन एंगल में नहीं आ रहा था। रेलवे जब कब हाईलाइट होती है, जब कोई बड़ा एक्सीडेंट हो जाता है और लोग उसमें कैजुअलिटी हो जाती है, जान का नुकसान हो जाता है, तब सब हाईलाइट होता है, भाई ये ठीक करो, ये ठीक करो। देखो रेलवे का नेटवर्क हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, बहुत बड़ा है, मतलब यूज़ है, एक लाख से ज़्यादा किलोमीटर का ट्रैक है, कितने सिग्नल हो गए, रेलवे के बारह लाख से ज़्यादा एम्प्लॉय काम करते हैं, लगातार दिन रात लगे रहते हैं। ये सब होने के बावजूद भी अगर इस तरह की घटनाएं हो जाए तो समझो कहीं ना कहीं इसमें वर्कआउट की ज़रूरत है। और अभी तक वर्कआउट हो रही थी तो फिर ये अचानक से कैसे हो गया? ये सारा डिटेल जब ऑफिशियल आएगा, ऑफिशियल जो अभी मुझे लगता है सीआरएस जांच इसमें होगी कि नहीं होगी वो अभी तक नहीं ऑर्डर हुआ है, लेकिन इसमें जो जांच रेलवे ऑफिशियली निकाल के आएगी वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। लेकिन इस तरह की घटनाएं अगर होती रहेगी तो अपोजिशन वाले तो ऐसे ही लगे हुए हैं और वो लगातार सवाल उठाते रहेंगे कि और रेलवे, रेल मंत्री का, रेलवे का मजाक उड़ाते रहेंगे। ईश्वर का बोलो आप कृपा रही कि इसमें कैजुअलिटी नहीं हुई, ये बहुत अच्छी खबर है। आग लगी है, नुकसान हुआ है रेलवे का, रेलवे का अच्छा खासा नुकसान हुआ है, लेकिन लेकिन जान का कोई नुकसान नहीं हुआ। यही अगर जनरल कोच आगे दो होता, स्लीपर कोच होता और इस तरह जिस तरह सिनारियो देखा आप ड्रोन विजुअल्स देखोगे ना तो पूरा कोरोमंडल आपको याद आ जाएगा। खाली इसमें साइड से एक ट्रेन नहीं जा रही थी जो उसको टक्कर मार देती जब डिरेल हुई थी, बाकी सिनारियो सेम टू सेम है। और जो ऊपर से ड्रोन विजुअल्स देखोगे तो उसमें भी वो एल शेप का बना हुआ है, कैपेसाइज हो गए एक दूसरे के ऊपर, बाजू में पलटे हुए हैं, तो सेम टू सेम सिनारियो है। लेकिन अभी देखो गनीमत ये रही कि किसी का नुकसान नहीं हुआ। बहुत सारी ट्रेनों का रूट डाइवर्ट किया गया है, कुछ ट्रेनों को कैंसिल भी किया गया है। आप अगर प्लान कर रहे हैं इस रूट में जर्नी करने का, आपका अगर पहले से प्लान है तो ज़रूर एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा, उसके बाद ही जर्नी स्टार्ट कीजिएगा। हम इसके ऊपर अपडेट जानने की कोशिश करेंगे और एक डिटेल वीडियो जब इसका अपडेट आ जाएगा, क्या कारण था, क्या रीज़न था, वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो आप क्या सोचते हैं इस घटना के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करना, चैनल पे आ गए हो तो कर लो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर।